Ticket वितरण के बाद भाजपा और कांग्रेस की कई सीट पर बवाल की स्थिति बनी हुई है। भाजपा में टिकट नहीं मिलने के बाद बगावती सुर की सूची में मंगलवार को नीम का थाना और बस्सी भी जुड़ चुका है। चित्तौड़गढ़, किशनगढ़, कोटपुतली, सांचौर में पहले से ही दावेदार निर्दलीय चुनाव लड़ने की ताल ठोक चुके हैं। वहीं कहीं अन्य सीट पर भी विरोध प्रदर्शन चलते रहे। इसी तरह कांग्रेस में भी बगावत बढ़ती नजर आ रही है। भाजपा और कांग्रेस दोनों ही पार्टी कई सीट पर अब भी Damage Control नहीं कर पा रही है। उल्टे प्रत्याशियों की मुसीबतें बढ़ चुकी हैं। दौसा की अगर हम बात करें, विधायक व राज्य मंत्री मुरारी लाल मीणा को टिकट देने पर विरोध में दावेदार राधेश्याम नांगल ने निर्दलीय लड़ने का ऐलान कर दिया है। मुंडावर क्षेत्र की अगर हम बात करें, कांग्रेस प्रत्याशी ललित यादव का पूर्व विधायक ओपी यादव की पुत्र वधू अंजलि ने भी विरोध करना शुरू कर दिया है। उन्होंने चुनाव लड़ने का दावा किया है। बस्सी से अगर हम बात करें, दावेदार रहे जितेंद्र मीणा ने कानोता कस्बे में समर्थकों के साथ मीटिंग कर निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। बूंदी क्षेत्र की अगर हम बात करें, बूंदी से भाजपा प्रत्याशी अशोक डोगरा का विरोध में दोलाड़ा पंचायत के कुंवारती में भाजपा कार्यकर्ताओं ने नारेबाजी और पुतले के साथ विरोध जताया है। नीमका थाना क्षेत्र की अगर हम बात करें, दावेदार रघुवीर सिंह तंवर भुंदोली ने चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है।
ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.